नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। इस वीडियो में हम इस चैप्टर के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को करेंगे। देखो एनसीईआरटी क्वेश्चंस हमने पढ़ लिए हैं। सबसे ज़्यादा ज़रूरी आपके एनसीईआरटी क्वेश्चंस ही होते हैं, पर मैं चाहता हूं कि अब की बार आपके बहुत अच्छे मार्क्स आएँ, इसीलिए मैं हर टाइप के क्वेश्चन आपके लिए लेके आ रहा हूं। जो भी आपसे इस चैप्टर में प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पूछे गए हैं उन क्वेश्चंस को आज हम करेंगे। देखो, इसमें फर्स्ट क्वेश्चन है, विनिर्माण उद्योग से आप क्या समझते हैं, यानी जो कि manufacturing industries होती हैं वो क्या होती है। अब नाम से पता चल रहा है यहाँ पे किसी न किसी चीज़ का निर्माण हो रहा है, प्रोडक्शन हो रहा है। तो जहाँ पर कोई चीज़ बनाई जाए, रॉ मटेरियल को मशीनों के द्वारा जब चेंज कर दिया जाए, जिन इंडस्ट्रीज़ में ये काम होता है उन इंडस्ट्रीज़ को बोलते हैं हम विनिर्माण उद्योग। यानी यहाँ पे हम नया माल तैयार करते हैं। कच्चे माल को मशीनों की सहायता से रूप बदलकर अधिक उपयोगी तैयार माल प्राप्त करने की क्रिया को निर्माण उद्योग कहते हैं। वही कह रहे हैं कि रॉ मटेरियल को मशीनों की हेल्प से अगर हम उसका रूप बदल देते हैं और एक नया प्रोडक्ट तैयार करते हैं, उस चीज़ को क्या बोलते हैं, निर्माण उद्योग बोलते हैं। यह मनुष्य का एक सहायक या गौण या द्वितीयक व्यवसाय है। देखो, प्राथमिक व्यवसाय क्या होते हैं, जो कि हम डायरेक्ट नेचर से जुड़े हुए काम करते हैं। सेकेंडरी क्या होते हैं, जब हम चीज़ों को बदल देते हैं, नेचुरल चीज़ों को। तो इसमें क्या हो रहा है, चीज़ों को बदल रहे हैं हम, तो विनिर्माण उद्योग आते हैं सेकेंडरी में, द्वितीयक क्रियाएं हैं विनिर्माण उद्योग। इसलिए निर्माण उद्योग में जिस वस्तु का रूप बदल जाता है वह वस्तु अधिक उपयोगी हो जाती है तथा निर्माण द्वारा उस पदार्थ की मूल्य वृद्धि हो जाती है। सिंपल सी बात ये कह रहे हैं ये कि जिस भी चीज़ को हम चेंज कर देते हैं उसकी वैल्यू बढ़ जाती है, उसका रेट बढ़ जाता है, ठीक है, उसका मूल्य बढ़ जाता है। सिंपल सा एग्जांपल आप देख लो, अगर आप लकड़ी से फर्नीचर बनाओगे तो फर्नीचर महंगा है या लकड़ी महंगी थी? तो फर्नीचर में हमने मशीनों का यूज़ किया, टेक्निक्स का यूज़ किया और एक नई ही चीज़ बना दी फर्नीचर, उसकी वैल्यू बढ़ जाएगी, उसका रेट बढ़ जाएगा, क्योंकि वो चीज़ एक प्रोसेसिंग के द्वारा बनी है और जिस इंडस्ट्री में वो बनी है उस इंडस्ट्री को बोलते हैं हम विनिर्माण उद्योग। अगर कोई आदमी ब्रेड बना रहा है तो ब्रेड बनाया उसने किसी इंडस्ट्री में, तो वो सेकेंडरी एक्टिविटी कर रहा था। तो गेहूं को अगर ब्रेड में बदल दिया आपने तो ब्रेड की वैल्यू बढ़ गई ना। मान लो ब्रिटेनिया कंपनी ने उसे ब्रेड बनाया तो ब्रिटेनिया कंपनी कैसी है, विनिर्माण उद्योग है। तो जहाँ पर भी रॉ मटेरियल्स का यूज़ करके, मशीनों का यूज़ करके चीज़ों का रूप बदल दिया जाता है, नया ही प्रोडक्ट तैयार कर दिया जाता है, उन सभी को विनिर्माण उद्योग बोलते हैं। इसके दुनिया भर के एग्जाम्पल आप अपने आप भी इनके एग्जाम्पल लिख सकते हो। बुक में देख लो क्या क्या कहा गया है, बुक में देख लो कौन कौन से एग्जाम्पल दिए हैं। जैसे लकड़ी से लुगदी, यानी लकड़ी से जो कागज़ बना देते हैं वो, लकड़ी से लुगदी तथा कागज़ बनाया जाता है। कपास से धागा और कपड़ा बनाया जाता है। तो कपास से अगर आप कपड़ा बना दोगे तो कपड़े की वैल्यू क्या कपास वाली रह जाती है, कपड़े की वैल्यू बहुत बढ़ जाती है। लोहे से क्या बना देते हैं, स्टील, इस्पात का मतलब होता है स्टील बना देते हैं। तो लोहे से क्या बना दिया, इस्पात, और उससे भी क्या बना दिया, कलपुर्जे, यानी कि मशीनरी बना दी, छोटी छोटी चीज़ें बना दी। तो एक मोटर की वैल्यू कितनी ज़्यादा है, अगर एक सिंपल आप लोहे के टुकड़े से देखो तो रेट मोटर का ज़्यादा होगा ना। तो मोटर क्या है, एक मशीन है, एक पुर्जा है।
ठीक है, तो लोहे से इस्पात बनाया तो वैल्यू बढ़ी, इस्पात से कलपुर्जे बनाए तो उसकी वैल्यू और बढ़ गई। तो वो सारी इंडस्ट्री जो भी प्रोडक्शन का काम करती हैं उन्हें बोलते हैं विनिर्माण उद्योग। ये सेकेंडरी टाइप की एक्टिविटी होती है। ठीक है, सेकेंडरी के ही दूसरे नाम यहाँ पे लिखे हुए थे कि सहायक भी है ये या गौण भी है ये। सेकेंडरी टाइप के व्यवसायों को हम सहायक या गौण टाइप के व्यवसाय भी कह देते हैं, पर इसका मेन नाम है सेकेंडरी एक्टिविटीज़, द्वितीय क्रियाएं। जब भी हम नेचुरल को एज it is रखते हैं तो वो होती है प्राथमिक, पर जब भी हम नेचुरल में कोई चेंज कर देते हैं वो होती है द्वितीयक। तो विनिर्माण उद्योगों का स्पेशल काम ही क्या होता है, नेचुरल चीज़ को चेंज कर देना किसी दूसरे प्रोडक्ट में। तो वो सारी जगह जहाँ पे ये काम होता हो उन्हें बोलते हैं हम विनिर्माण उद्योग। आप इसको अपनी लैंग्वेज में भी सिंपली डिफाइन कर सकते हो। ठीक है, बड़ा ही सिंपल ये क्वेश्चन था, आपको बस अच्छे से पता होना चाहिए कि है क्या विनिर्माण उद्योग। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ये भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपका और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। मैंने आपको बहुत सारे टाइप्स बताए थे इंडस्ट्रीज़ के, तो उनमें से एक टाइप पूछा है आपसे कि भारत में स्वामित्व के आधार पर कौन-कौन से प्रकार के उद्योग हैं, यानी कि ओनरशिप के बेस पर कितने टाइप की इंडस्ट्रीज़ हैं भारत में। तो तीन टाइप की हैं। देखो, पहला है सार्वजनिक उद्योग यानी कि पब्लिक सेक्टर। ऐसे उद्योगों का संचालन सरकार स्वयं करती है। इसके अंतर्गत भारी तथा आधारभूत उद्योग हैं जैसे भिलाई इस्पात केंद्र, नंगल उर्वरक कारखाना आदि। सार्वजनिक उद्योग यानी कि जिस पर सरकार का डायरेक्ट कंट्रोल हो। मेनली देश में जो हैवी इंडस्ट्रीज़ हैं, जो बेसिक उद्योग है जैसे कि लोहा बनाना, स्टील बनाना, माइनिंग करना, इस टाइप के अधिकतर उद्योग जो है वो सरकार अपने कंट्रोल में रखती है। तो यही यहाँ पे कह रहे हैं कि भारी और आधारभूत उद्योग जो है वो सरकार के कंट्रोल में होते हैं। जैसे कि भिलाई में जो आयरन एंड स्टील बनाया जाता है वो सरकार के कंट्रोल में है। नांगल पंजाब में जो फर्टिलाइजर्स बनाए जाते हैं वो सरकार के कंट्रोल में है। तो दोनों एग्जाम्पल आपको याद रखने हैं सरकारी उद्योग के। सार्वजनिक का मतलब है जिस पे सरकार का कंट्रोल हो। दूसरे हैं निजी उद्योग। अब नाम से पता चल रहा है प्राइवेट होंगे बिल्कुल ये। तो वे सारी इंडस्ट्रीज़ जो कि क्या है प्राइवेट लोगों के हाथ में, जैसे कि टाटा ग्रुप है। अब टाटा की जितनी भी इंडस्ट्री है वो सारी की सारी किसके अंडर है, टाटा कंपनी के अंडर है। अब अडानी को देख रहे हो आप, अडानी ग्रुप की जितनी भी कंपनी होंगी, अंबानी ग्रुप की जितनी भी कंपनी होंगी, रिलायंस कंपनी है पूरी की पूरी, वो सारे के सारे निजी उद्योग हैं, सरकार का उसमें कोई रोल नहीं है। तो दो टाइप हो गए, पहले तो क्या सरकारी उद्योग, दूसरे हो गए प्राइवेट उद्योग, तीसरे हैं हमारे सहकारी उद्योग, यानी कि इसमें दोनों की पार्टनरशिप होगी, सरकार की भी और प्राइवेट लोगों की भी। तो जब कुछ व्यक्ति किसी सहकारी समिति द्वारा किसी उद्योग की स्थापना करते हैं, जैसे चीनी उद्योग, तो इस टाइप के उद्योग में सारे लोग साथ मिलकर काम करते हैं, कोऑपरेटिव तरीके से काम होता है। ठीक है, तो तीन टाइप की इंडस्ट्रीज होती हैं। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, उद्योगों का स्थानीयकरण किन तत्वों पर निर्भर करता है, उदाहरण सहित व्याख्या कीजिए। देखो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, हमने क्वेश्चन पढ़ भी लिया है पहले ही, जो हमने दूसरी बुक में उद्योग वाला चैप्टर किया था उसमें हमने पूरा क्वेश्चन कवर कर लिया था, तो उन वीडियोस में आप इस क्वेश्चन को देख लेना। ट्वेल्थ क्लास में जो हम ज्योग्राफी पढ़ रहे हैं इसमें क्या है, सेम चैप्टर आ रहे हैं दोनों किताबों में। एक बुक में तो हम पढ़ रहे हैं वर्ल्ड के पर्सपेक्टिव से और एक बुक में हम पढ़ रहे हैं इंडिया के पर्सपेक्टिव से।
ठीक है, तो ये same question as it is हमने दूसरी वाली बुक में पढ़ लिया था। ठीक है, आप इस क्वेश्चन को वहाँ से कर लेना, चैप्टर में भी मैंने समझा रखा है। ठीक है, तो दो दो तीन तीन बार मैंने करा दिया है आपको ये, आप इसको अच्छे से याद कर लेना, चैप्टर को देख लेना और जो मैंने पहले समझा रखा है उस वाली एक्सप्लेनेशन को देख लेना। तो मैंने आपको सब कुछ कंप्लीट करा दिया है, आपके एनसीईआरटी क्वेश्चंस भी और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी। यही कुछ क्वेश्चन बनते थे आपके बस इस चैप्टर से। तो अब आपका काम बचा है अच्छे से मेहनत करना, अच्छे से पढ़ाई करना और अब की बार बहुत अच्छे मार्क्स लेकर आना। देखो, आप सभी से मेरी एक रिक्वेस्ट है कि आप हर एक वीडियो पे लाइक करो और कमेंट ज़रूर करो। जब आप लाइक और कमेंट नहीं करते तो उससे वीडियोस प्रमोट नहीं होती बिल्कुल भी। ठीक है, तो अगर वीडियोस लोगों तक पहुँचेंगी नहीं तो उसका फ़ायदा क्या है फिर। अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लगती है ना तो वीडियोस को लाइक ज़रूर करना और कमेंट करके भी ज़रूर बताना कि आपको वीडियो कैसी लगी।
अगर आपको ज्योग्राफी के हैंड रिटन नोट्स पीडीएफ चाहिए तो हमें इस नंबर पर व्हाट्सएप करें। आपको सिंपली इस पर ट्वेल्थ ज्योग्राफी नोट्स लिख के मैसेज सेंड करना है। आपको नोट्स बहुत ही नॉमिनल प्राइजेस पर मिल जाएंगे। अगर आप अदर सब्जेक्ट्स के भी चाहते हैं तो आपको ट्वेल्थ लिख के आगे वो सब्जेक्ट मेंशन करना है। जैसे आपको हिस्ट्री की चाहिए तो ट्वेल्थ हिस्ट्री नोट्स, पॉलिटिकल की चाहिए तो ट्वेल्थ पॉलिटिकल नोट्स लिख के मैसेज सेंड करना है। And other details you will get on WhatsApp. Thank you.
Like share and subscribe. मुझे पता है ये लाइन सुन सुनकर आप लोग बोर हो चुके हो और मैं भी कह कहकर पक चुका हूँ, लेकिन आपके एक लाइक शेयर और सब्सक्राइब से आपको पता है कितने लोगों की रोजी रोटी चलती है। यहाँ पर कैमरामैन है, एडिटर्स और मैं हूँ। तो प्लीज़ यार कर दो, एक मिनट के लिए वीडियो को पॉज करें और लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें। ये मत सोचना कि कोई और करेगा, वो भी ये सोचते हुए निकल जाते हैं। तो प्लीज़ अभी कर दीजिए, कर दो प्लीज़।